Hello viewers, welcome to my healthy simple cookbook. आज हम बनाने जा रहा है होट अन्षावर वेजिटेबिल शूप बनाना इतना आशान है घर में कोई भी वेजिटेबिल हो तो उसमें से आप बना सकते हैं और अच्छा से एंज़ए कर सकते हैं सूप तो कोई भी टाइम पे कोई भी पी सकते हैं इसको enjoy करने के लिए मैं यह recipe ला रहे हूं फास्ट एक पैंड लिया उसमें एक चमच बाटर दिया बाटर के बाद chopped garlic दिया गार्लिक के बाद मैंने chopped capsicum एड किया उसका बाद मैंने chopped carrot भी आड किया उसका बाद chopped cabbage उसका बाद green chili मैंने सबस्करदी कमफ कर सकते हैं मिँआ बबॉल मेरा घर में गरेन शांटी को तुछ आता है यह थाले के pux देखने की उने चाहिए इसलिए मैंने इतना कालर्फुल बना दिया, मिक्स करने का बाद आम लोग इसमें साल्ट, 1.5 स्पून डाला, आप आपका मर्जी से डालिए, इसका बाद ब्लैक पेपर एड किया, फिर मिक्स करते रहना और बहुत धीमे अच में बनाते रहे, ज्यादा उचा अच में नहीं क साटे करने का बाद हम लोग 3 कप्स पानी एड किया, आप चाहिए तो 4 कप्स भी कर सकते हैं, आप जितना कंसिस्टेंसी वसं करते हैं, थीक और थीन यह आपका उपर डिपेंड करते हैं, आप चाहिए तो और भी पतला कर सकते हैं, इसका बाद 2 टैविर स्पून कॉर्ण फ ब्रेचर, पानी का साथ अच्छा से मीक्स करके, इसा कोई लाम्स नहीं रहे, इसी ही शब सब बना लीजिए और उसमें कॉंसिस्टेंस से इसा होना चाहिए, यह तो बॉइल करना स्टार्ट कर दिया अभी हमरा वेजिटीबिल, फोड़ा सा आधा पाक किया, आभी इसमें ह मेरा वीडियो अच्छा लगे तो सबस्क्राइब कीजिए प्लीज, इसमें होममेट घ्रीन चिली भी एड़ किया, और टॉमाटो केचप, आप चाहे तो चाट टेबिल स्पून भी मिक्स कर सकती है, यह आपका उपर है, अच्छा टेस्ट देते हैं इसमें, इसका बाद ओक मिक्सटर जो पानी के सब कुल के राका था, वो एड़ किया, इसका बाद फ़रा हाई फ्लेम में, दो मिनीट पकाने का बाद, स्लोली इसका कालर इतना अच्छा आ गई है, अभी थोड़ा सा हिलाते रहना, और हमारा होट अन सावर सूप रेडी, अभी इसका साफ करने, Thank you for watching